C I E T N C E R T दोरा प्रस्तुत है ये श्रिंखला बंजारन आईए आज सुनते हैं ये कारिक्रम बंजारन ये कारिक्रम इन शब्दों पर आधारित है लड़ना और जगरना आलेक विभादेव सरेका है इसे प्रस्तुत कर रही है अजीत गुपता दोस्तों जय हिंद तुम्हें याद है ना कि आज तुमसे मिलने कौन आ रहा है याद करो अच्छा भई मैं तो नहीं बताऊंगा लो तुम खुद ही सुनो नमस्ते बच्चो हाँ भई बोलो तो मैं कौन हूँ? अरे नहीं पहचाना मैं तो तुम्हें गाने सुनाती हूँ बाजे सुनाती हूँ और अपनी पोटलियों में तुम्हारे लिए बहुत ही मज़ेदार चीज़े लाती हूँ अब पहचान गए न मुझे तो बताऊं मैं कौन हूँ? हाँ हाँ बोलो क्या? हाँ तुमने ठीक ही पहचाना तो मैं हूँ तुम्हारी बंजारन! मैं बंजारन! मैं बंजारन ठुमक ठुमक कर चनन चनन जू फिर्थी रहती गाव गाव में मलू मलू रामू शामू तुनी मुनी हर्या दीनू तुम्हे सुनाने तुम्हे बताने लाई हूँ मैं एक पिटारा जादू का नहीं नहीं ये बड़ अजब है तापने वला नहीं नहीं ये बड़ा अजब है मैं बच्चो तुम भी नाचो गाओ बच्चो तुम भी नाचो गाओ ताली पीचो पीचो ताली वावा कितने अच्छे हो तुम बच्चो आज तुम मेरा ही इंतिजार कर रहे थे ना क्या बताऊं बच्चो आज कुछ देर हो गई सूचा तो था कि आज जल्दी आऊंगी पर आज कुछ और ही चक्कर हो गया अरे किस चक्करवक्कर की बात कर रही हो बंजारन अरे तुम आ गए पोपटला इतनी जल्दी तुम तो मेरे पीचे पीचे शहर घूम रहे थे और तुम तो मेरे साथ ही आ अगर भई तो इतनी जल्दी कैसे आ गए पोपटला अरे तुम्हारे जाने के थोड़ी दिर बाद मुझे तांगा मिल गया मैं उसी में बैठ कर यहां आ गया अरे तांगे वाले ने इतनी तेज घोड़ा दोड़ाया कि क्या बताऊं अरे भई ये बच्चे भी सोच रहे होंगे के बंजारन और पोपठलाल कहां से आ रहे है बताती हूं भई बताती हूं बताती हूं बच्चों असल में मैं शहर गई थी खूमने मुझे वहां से कुछ सामान भी लेना था अरे ये ही छुट-पुट सामान जैसे चुणिया पायल भी लाई हूं और लाई रिबन अरे वो ही बालों को बांधने वाला फीता अपने लिए एक छीत का घाघरा और चुनरी भी लाई अरे दोस्तों इस बंजारन ने वहां जगड़ा भी किया था ये नहीं बताया इसने अरे भई पोपटलाल पूरी बात तो बताने दो बस बीच में बोल परते हो तो बताओ ना हाँ तो वच्चों हुआ ये के वहां से वापस आने के लिए मुझे एक उट गाड़ी मिल गई मैंने उस उट गाड़ी वाले से पूछा भाईया क्या तुम गाव की ओर जा रहे हो गाड़ी वाला बोला हाँ हाँ उसी ओर जा रहा हूँ मैंने कहा तो फिर भाईया मुझे भी ले चलो अपनी गाड़ी में गाड़ी वाला जोर से बोला ठीक है ले चलूँगा पर एक रुप्या भाड़ा लूँगा ये सुनकर मुझे तो गुसा आ गया मैंने सोचा अरे थोरी ही दूर तो गाव है और ये रुप्या लेगा एक पूरा का पूरा एक रुप्या मैं बोली वा भाई वा गाड़ी उससी और ले ही जा रहे हो मेरी वज़ा से तो उधर जाने ही रहे मुझे अकेली और गरजमंद देखकर पूरा रुप्या मांगते हो इस पर गाड़ी वाला बोला तू तो अकेली है पर तेरे साथ इतनी भारी पोटली जो है मैं तो पूरा एक रुप्या ही लूँगा इससे कम नहीं अरे उस गाड़ी वाले की इस अकर को देखकर मुझे तो घुसा आ गया और बात की बात में हो गया जग्रा गारी वाले से मालूम है दोस्तो इस बंजारन ने क्या कहा उस गारी वाले से कहती थी कि कोई लाठी लेकर चलेगा तो क्या उसकी लाठी का भी भाड़ा लोगे मैं तो पच्चिस पैसे दूंगी और चलूंगी भी पोटली लेकर हाँ हाँ ठीक ही तो कहा था पोटली तो मेरे सिर पला दी थी गाड़ी वाले को क्या परेशानी थी भला हाँ तो बच्चो पच्चिस पैसे देने की बात सुनकर गाड़ी वाला क्या कहने लगा जानते हो वो बोला जा जा मुझसे भावतोल मत कर किसी दूसरी गाड़ी में चली जा अब बता भला इसमें भावतोल की क्या बात थी अरे एक सवारी ही तो बिठाएगा और लेगा पुरा एक रुपिया अरे वो तो उस समय में वहाँ पहुँच गया नहीं तो नजाने कब तक तुम्हारा उस गाड़ी वाले से जगड़ा चलता रहता भाव पुर पटलाल ये तो तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो पर भाव मुझे तो गुसा इसलिए आया कि वो मेरी पूठली का भी भाड़ा मांग रहा था अब तुम मुझे इस बात बताओ पुर पटलाल कि तुमने अपने सिर पर जो पगड़ी बहन रखी है तो क्या तुम्हारी पगड़ी का भी भाड़ा लगएगा भई वा तुमने भी खूप कही लो इसमें हसने की क्या बात है भला मुझे तो उस गारी वाले पर इतना गुस्सा आया कि क्या बताओ और दोस्तों तभी पूपतलाल मुझे बुले लो मैं क्यों बताओ अरे भाई तुम यहीं खड़े हो तो बताते क्यों नहीं कि क्या कहा था नहीं बताता हूँ दूस्तों मैंने बंजारन से कहा कि वही तुम जरा मुझे भाड़े का भाव तोल कर लेने दो तो मैंने कहा यह भी कोई सागभाजी है जो भाव तोल करोगे अभी बंजारन मैंने ही तो भाव तोल करके पचास पैसे में भाड़ा तै करवाया नहीं तो तुम अभी तक वही जगड रही होती वाँ फई वाँ जगड मैं रही थी या वो गाड़ी वाला जगड रहा था वो तो मैं बैठ गई गाड़ी में नहीं तो खेर बच्चों जैसे तैसे राम राम करते हुए गाँ पहुचे गाड़ी बाले को किमत चुकाई और तब भागी भागी तुम्हारे पास आई हूँ अरे बंजारन ऐसा भी क्या गुस्सा जो जरा सी बात पर जगड़ना ही शुरू कर दो भाईवा वो गाड़ी वाला जगड़ रहा था और नाम मेरा लेते हो अरे पोपच लाल जगड़ा तो क्या हाथ हापाई तक हो जाती वो कैसे बंजारन क्या पूछा एपोपट भाई क्या पूछा एपोपट भाई कैसे होती अरे लड़ाई मुक्का मुक्की हाथा पाई ऐसे होती अरे लड़ाई और बंजारन जगड़ा कैसे होता है कैसे हो जाता है जगड़ा कैसे हो जाता है जगड़ा कैसे हो जाता है जगड़ा बात बात में होता जगड़ा ऐसे ही होता है जगड़ा अरी बंजारन लड़ाई की बात ही करती रहोगी क्या शायद तुम्हें लड़ाई जगड़े में ज्यादा मज़ा आता है अब बच्चों को ये बताओ कि शहर में कहां कहां रही, क्या क्या खरीदा अरे पोपथ लाल, हम एक जगा तो कहीं रहते नहीं, घूमते ही रहते हैं क्यों बच्चों, तुम्हें तो पता है ना, कि तुम्हारी बंजारन तो घूमती ही रहती है इसलिए रहने की तो कोई परेशानी नहीं हुई शहर में परेशानी हुई तो इस बात की कि वहां हर चीज़ को लेने के लिए पहले भाव दोल करके कीमत त्यकरो और फिर कीमत चुका कर चीज़ खरीडो अब चुड़ी खरीडो तो भाव दोल करो रिबन खरीदो तो भाव तोल करो कपड़ा खरीदो तो भी भाव तोल करो हर चीज का भाव तोल करके कीमत तै करो और फिर कीमत चुका कर चीज खरीदो अरे चीज ना हुई सागभाजी हो गई यहां तक के उंट गारी में भाड़ा भी भाव तोल करके तै करो अब मेरा गुसा तो सरा तेज है ही बात की बात में जगड़ा हो ही जाता है माफ करो बंजारंग तुम्हारे इस जगड़े से तो भगवान ही बचाए हाँ अगर फिर कभी भावतोल करने की ज़रूरत पड़े तो मुझे बुला ले न अरे तो पोपटलाल मैं तुमसे जगड़ा थोड़े ही करूँगी अरे भाई तुम्ही ने तो गारी वाले से भावतोल करके भाड़ा पै करवाया उसी हिसाब से मैंने कीमत चुकाई तभी तो मैं बच्चों से मिलने आ सकी अच्छा तो बच्चों आज का दिन तो इसी लड़ाई जगड़ा भावतोल और कीमत चुकाने की बातों में निकल गया अब कल मिलूंगी तब नए नए गाने सुनाओंगी और मजेदार बाते बताओंगी अच्छा बच्चों नमस्ते मैं बंजारन मैं बंजारन चुमक चुमक कर सनंजनन्जू मैं बंजारन चुमक चुमक कर सनंजनन्जू फिर्टी रही गाउग माउग में क्वेस्टती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत